नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ बिर्दु चंदेल इंदौर में कोरोना वाइरस ठीक अकरण की पक्रिया जारी है जिसके तहरे कई लोगों को अब तक वैक्सिन लगाई जा चुकी है लेकिन हाली में वैक्सिन लगवाते ही जू के करमचारी के बेहोश होने का मामला इंदौर में सामने आया है बताया जा रहा है कि बीते शनिवार फीसी सेटी अस्पताल में दुपहर बारा बजे 60 साल के जू करमचारी को कोरोना वैक्सिन लगाई गई जिसके बाद वो बेहोश होकर गिर पड़े उनका ब्लड पैशर भी करीब 200 के पार पहुँच गया बतादा जू करमचारी का नाम इम्तियास खान है वेहोश होने के बाद जब वो भोच में आए तो उन्होंने बताया कि उनकी एक आँख से कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है जू करमचारी को शुरुआती इलाज के बाद तुरंती एमवाई अस्पताल में शिफ्ट किया गया इसके बाद उन्हें आईसियों में रखा गया जहां उनकी तवेट अभी इस तिर बताई जा रही है इलाज के कुछ देर बाद उन्हें उस आँख से भी दिखाई देना शुरू हो गया वहीं डॉक्टरों ने बताये कि उन्हें ये परिशानी अचानक बीपी बढ़ने के कारण हुई है दरसल डॉक्टरों का कहना है कि इम्तियास खान की दस अलग अलग जाचे कराई गई है ऐसे में रिपोर्ट आने के बाद ही उनके तवेट बिखड़ने का असली कारण पता चल सकेगा आपको बता दें दूसरी और इम्तियास खान के बेटे ने ये आरोप लगाया है कि उन्हें पहले कोई बिमारी नहीं थी उनकी जाचे बाहर कराई गई है जिस पर अभी तक 15,000 रुपे खर्चों चुके हैं वहीं दूसरी और जू प्रवावी डॉक्टर खुत्तम यादव ने बताया कि इम्तियास को बीपी और शुगर दोनों की परिशानी थी वहीं मामले को लेकर जिला टीका करन अधिकारी डॉक्टर तरण गुप्ता ने कहा है कि बीपी जादा बढ़ जाने से कम दिखने की समस्या आती है उन्हें एमवाई हॉस्पिटल में भेजा है वहाँ हुई जाचों की रिपोर्ट आने के बाद ही इसकी स्वर्च हो सकेगी इसका बनकलाल इतना ही बने दिया बने डिया हिंदी के साथ